गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है दिसंबर थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज फिर से हम लोग कुछ टॉपिक्स यहाँ पे करने वाले हैं। अ, तो कौन कौन से टॉपिक रहेंगे आज बार देख लेते हैं। आज मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब है तो मेरी आवाज़ थोड़ी ख़राब आपको नज़र आ रही होगी, अ, गला काफ़ी ख़राब है मेरा, बट एनीवेज कुछ टॉपिक्स जो हम लोग करने वाले हैं वो बता देता हूँ आज आपको। तो हर महीने लगभग हम ये टॉपिक करते हैं Core sector वाला। तो ये Core sector क्या होता है, इंडिया की इकॉनमी में इसका क्या रेलेवेंस है, उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा Small saving schemes क्या होती हैं और गवर्नमेंट ने क्योंकि इनके ऊपर अभी इंटरेस्ट रेट को चेंज किया है तो कैसे काम करता है। Fiscal deficit क्या होता है, Forex क्या होता है, Forex मतलब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, इसके कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं और ये कैसे हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। उसके अलावा जो editorial है आज का वो कहता है कि New वर्ल्ड एंड इंडिया, जिस तरह से दुनिया में सिनेरियो चेंज हो रहा है, पूरी दुनिया का जियोपॉलिटिक्स चेंज हो रही है, वहाँ पे इंडिया कैसे अपने रोल को रेलेवेंट रख सकता है, ये टॉपिक हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। उसके अलावा कुछ एडिशनल आर्टिकल भी यहाँ पे डाले गए हैं आपके लिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूँ कि हम लोग, अ, जनवरी में अपना Foundations course लॉन्च करने वाले हैं। अगर आप वो ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा टेस्ट सीरीज भी हम लोग चलाने वाले हैं, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं टॉपिक पे। तो अगर आज के दिन की बात करें तो, अ, नाइनटीन नाइन्टी नाइन, अ, में एक बहुत ही इंसिडेंट, ख़राब इंसिडेंट हुआ था इंडिया में, जो कि इंडिया के इतिहास में एक ब्लैक डे के रूप में भी जाना जाता है। और उस दिन एक इंडियन एयरलाइंस का प्लेन जो है वो हाईजैक हुआ था। ये उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी और ये हाईजैक हुआ था। तो काठमांडू से उड़ा था ये, काठमांडू से उड़ा तो जैसे ही वो इंडियन, अ, यू नो एयर स्पेस के अंदर आया तो हाईजैकर्स उसके अंदर पहले से ही बैठे हुए थे, तो उन्होंने पूरा हाईजैक कर लिया था ये प्लेन। इसको आना नई दिल्ली था, लेकिन वो नई दिल्ली तो ऑफकोर्स नहीं आया क्योंकि उसके अंदर फ्यूल कम था, तेल उसके अंदर कम था, तो वो अमृतसर में लैंड करवाया गया ताकि उसको रिफ्यूल किया जा सके। लेकिन अमृतसर में वो रिफ्यूल नहीं हुआ और ब-, काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जाता है डिसीजन को, क्योंकि अमृतसर में जब वो लैंड हुआ तो हमारे कमांडोज़ के पास, हमारी, आ, फोर्सेस के पास उस समय मौका था कि हम लोग टेररिस्ट को पकड़ सकते थे, मार सकते थे। हालाँकि उसमें कुछ पैसेंजर की जान जाती, बट उस समय मौका था। बट वो एक हमारे डिफेंस फोर्सेस का फेलियर भी माना जाता है कहीं ना कहीं, और एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ का भी। तो जब अमृतसर में उसको फ्यूल नहीं मिला तो वो लाहौर चला गया। लाहौर में उसको रिफ्यूल किया गया, उसमें तेल भरा गया और यहाँ पे लाहौर में ही आ, कुछ पैसेंजर्स को छोड़ा भी गया था, जिसमें से एक की तो, आ, डेथ ही हो गई थी। आ, लाहौर के बाद फिर वो उड़ा दुबई में और दुबई से फिर वो आया कंदाहार में। आ, उस समय अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान, आ, का कंट्रोल हुआ करता था उन दिनों, और तालिबान ने बीच में नेगोशिएशन करने की कोशिश किया और उस समय उनकी डिमांड ये थी कि मसूद अजहर, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मसूद अजहर के भाई और उसके कुछ और, अ, टेररिस्ट थे, अ, उन्होंने इसको बेसिकली हाईजैक किया था। और मसूद अज-, अजहर के अलावा, अ, दो और टेररिस्ट की यहाँ पे, अ, रिलीज़ करने की डिमांड रखी गई थी। अ, बहुत डिस्कशन हुआ, बहुत नेगोशिएशन हुआ, बट फाइनली।
इंडिया की गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इन तीनों को छोड़ दिया जाएगा और जिस डिसीजन को आज तक क्रिटिसाइज़ किया जाता है, और फिर इनको छोड़ा गया भाई तीनों को। मसूद अजहर तो आपको पता ही है, है ना। जैश ए मोहम्मद की स्थापना की गई और जैश ए मोहम्मद ने क्या-क्या नहीं किया है हमारे देश में, कश्मीर में कितने लोगों को बाद में मारा, आ, पार्लियामेंट्री अटैक हुए, छब्बीस ग्यारह का अटैक हुआ, वो सब चीज़ें, है ना। तो ये छोड़ना बहुत महंगा पड़ा हमें। और मतलब इमेजिन करिए कि यही सिनेरियो अमेरिका में होता, इसराइल में होता, तो क्या वो लोग ऐसे नेगोशिएशन करके छोड़ते? तो ये तो कहीं ना कहीं गिव अप करना हो गया टेररिस्ट लोगों के सामने। फ्यूचर में वो ऐसा कुछ कर सकते हैं, है ना, उसके लिए सिग्नल मिल गया उनको। तो काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जाता है, बट उस समय की जो सरकार थी और हमारे प्रधानमंत्री थे उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनको लगा कि शायद ये एक बेटर डिसीजन हो सकता है पैसेंजर्स की जान बचाना। खैर वो एक अलग मामला है, तो ये एक उस समय हुआ था। खैर <coughs> sorry. Core sector output rises 5.4% in uneven recovery. Uneven का मतलब ये होता है कि कुछ सेक्टर अच्छा ग्रो कर रहे हैं, कुछ सेक्टर खराब ग्रो कर रहे हैं, मतलब बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे स्टील सेक्टर काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आ, उसके अलावा you know अपना जो कोल इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर है वो भी ठीक ठाक ग्रो कर रहा है। रिफाइनरी सेक्टर उतना अच्छा ग्रो नहीं कर रहा है जितना होना चाहिए था। आ, तो ये Core sector क्या होता है, देखिए ये डिटेल आपको जानने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, हर महीने आता है, ठीक है। तो Core sector बेसिकली हमारा जितना भी इंडस्ट्रियल आउटपुट होता है, आठ कोर इंडस्ट्री होती है इंडिया में जो कि हमारे टोटल आउटपुट का फोर्टी परसेंट वेट कैरी करती हैं। कौन कौन सी आठ इंडस्ट्री हैं आपको याद होना चाहिए, रट्टा मार लो इसके ऊपर। Refinery products, electricity, steel, coal, crude oil, natural gas, <coughs> cement और फर्टिलाइजर। ये आठ कोर इंडस्ट्री हैं। तो इनकी परफॉर्मेंस से हम लोग पूरे इंडस्ट्रियल सेक्टर की परफॉर्मेंस को मेजर कर सकते हैं। और इनकी परफॉर्मेंस मेजर करने के लिए हमारे पास एक इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन एक इंडेक्स होता है। सी एस ओ जो है इसको कंपाइल करता है under ministry of statistics and the programme implementation. इसको कैलकुलेट करने के लिए जो बेस ईयर है वो आता है 2011 एंड 2012। ये आपको पता होना चाहिए। हर महीने हम इस टॉपिक को एक बार करते हैं। अगर आप पुराने एस्पिरेंट हैं, लगातार एनालिसिस देखते हैं तो आपके पास ये कंटेंट पहले से होगा ही ऑफ कोर्स। जो नए हैं स्टूडेंट पहली बार आ रहे हैं चैनल पे, उनके लिए नया कंटेंट हो सकता है। तो जो नए हैं पुराने हैं सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी अटेंडेंस भी दे दिया करो जब भी आप एनालिसिस देखते हो। Most small saving plans to yield more in new quarter, PPF Sukanya rates static. देखिए इस आर्टिकल का मतलब ये है कि uh, जैसे गवर्नमेंट ना कई सारी Small saving scheme चलाती है, राइट। जैसे पोस्ट ऑफिस के अंदर कोई डिपॉजिट करना हुआ, किसान विकास पत्र हुआ, पीपीएफ हुआ, सुकन्या समृद्धि योजना हुआ, ये जो ये जो योजनाएं होती हैं इन्हें Small saving scheme कहते हैं। क्योंकि इसके दो कारण हैं। एक कारण तो ये है कि आप इसके अंदर जो है अनलिमिटेड डिपॉजिट नहीं कर सकते, साल भर में साल लाख रुपए या डेढ़ लाख रुपए से ज़्यादा डिपॉजिट नहीं कर सकते। अलग अलग स्कीम के अंदर अलग अलग होता है। और ये लंबे समय तक आपको इन्वेस्टमेंट इसके अंदर करना पड़ता है, है ना, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, जितनी भी किसी की लिमिटेड होती है, क्योंकि इसके अंदर छोटा अमाउंट ही आप डिपॉजिट कर सकते हो, इसलिए इसे Small saving scheme कहते हैं। इनका बेनिफिट ये होता है कि जो आपको अपने बैंक के सेविंग अकाउंट पे इंटरेस्ट रेट मिलता है, जैसे तीन परसेंट चार परसेंट मिलता है, Small saving scheme में आपको इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा मिलता है उसके कंपैरिजन में। जैसे आपको सुकन्या समृद्धि में आपको six point seven point six मिलेगा, पी पी एफ में आपको सेवन पॉइंट वन मिलेगा, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में आपको सेवन मिलेगा, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम होती है इसमें आठ मिलता है। ये परसेंटेज है इंटरेस्ट रेट का, जबकि सेविंग में वो चार परसेंट साढ़े तीन से ज़्यादा नहीं मिलता है। तो बेसिकली जनता को एनकरेज किया जाता है सेविंग करने के लिए, है ना, ताकि लोग पैसा कमाएं, सेविंग करें। सरकार का इसमें ये बेनिफिट होता है, भैया सरकार को पैसे की रिक्वायरमेंट होती है बहुत सारे कामों के लिए, सरकार को पैसे मिल जाता है, लोगों को सेविंग हो जाती है, है ना, सबका बेनिफिट होता है इसमें। तो ये होती है हमारी small saving schemes, central government के द्वारा ये मैनेज की जाती हैं। <coughs> सॉरी, ठीक है। तो इसको हम लोग बेसिकली तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं Small saving schemes को। एक होती है post office deposits, saving certificate और social security scheme. Social security scheme जैसे सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम हो गया, पीपीएफ हो गया, सुकन्या समृद्धि हो गया। इसमें आप हर महीने जो है थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करवाते हो तो दस पंद्रह साल के बाद आपको एक अमाउंट मिलता है, आ, उसे जो है ये हम लोग कहते हैं। सो सुकन्या समृद्धि योजना बेसिकली दो हज़ार पंद्रह में चलाई गई थी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के अंदर में, जिसमें एक जो गर्ल होती है अगर उसकी एज दस साल से कम होती है, आप उसको गर्ल चाइल्ड की उम्र दस साल से कम होती है तो आप उसके नाम पे अकाउंट ओपन करवा सकते हो। आ, ये the tenure of the deposit is twenty one years, ठीक है। जब आप अकाउंट ओपन कराते हो तो इक्कीस साल तक जो है वो अकाउंट रहता है। सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट जो है इसमें हर साल आपको इंटरेस्ट रेट मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है नॉर्मल सेविंग रेट से, राइट, जो आप बैंक में करवाते हो। और इसमें जितना भी आप पैसा करवाते हो सुकन्या समृद्धि में, उसमें आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है। मतलब जो इंटरेस्ट आपको जब टैक्स फाइल करना होता है तो आप वो दिखा के थोड़ा टैक्स के अंदर छूट मिल जाती है बेसिकली, ठीक है। चलिए, study shows butterflies bedazzle predators and the escape. ये कुछ खास टॉपिक नहीं है बेसिकली। चार पाँच साल से कुछ पीएचडी स्टूडेंट थे और वो एक रिसर्च कर रहे थे कि भाई over a period of time जो बटरफ्लाइज होती हैं वो कैसे इवोल्व होती हैं, है ना। देखिए बटरफ्लाइज के बहुत सारे प्रीडेटर्स होते हैं जो इसको कंज्यूम करते हैं, खाते हैं, तो उनसे बटरफ्लाई अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करती है। बटरफ्लाई का एक बहुत ही एक यूनिक मैकेनिज्म होता है अपने आप को प्रोटेक्ट करने का, ये मिमिक करती हैं। देखिए जैसे मान लो कोई प्रीडेटर है, कोई कोई प्रीडेटर है, जैसे मान लो मान लो कोई स्पैरो है, ठीक है, स्पैरो मान लो वो बटरफ्लाई को कंज्यूम करती है, तो स्पैरो से बटरफ्लाई कैसे बच सकती है? देखिए हर बटरफ्लाई को स्पैरो कंज्यूम नहीं करती है, कुछ बटरफ्लाई ऐसी होती हैं जो कि टॉक्सिक होती हैं, तो उसको तो कंज्यूम करेंगी नहीं। तो जो नॉर्मल वाली बटरफ्लाई होती हैं वो क्या करती हैं, उस टॉक्सिक बटरफ्लाई की मिमिक्री करती हैं।
उसके जैसा बनने की कोशिश करती हैं, उसका उड़ने का स्टाइल, उसके कलर्स का स्टाइल, तो जिससे ये स्पैरो कंफ्यूज हो जाती है, उसको लगता है कि ये टॉक्सिक, अ, वो बटरफ्लाई है, तो उसको कंज्यूम नहीं करती है। तो ये स्टडी वगैरह इन्होंने किया था और वेस्टर्न घाट्स के अंदर इन्होंने ये स्टडी किया है, जिसके बाद भी इन्होंने ये बातें कही हैं। तो सर्वाइवल के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं हर स्पीसीज़ के, तो भैया इनका तरीका है, ठीक है। चलिए, opposition divided on the remote voting machine, ये टॉपिक हम लोगों ने कल किया था कि जो माइग्रेट वर्कर्स हैं, राइट, वो भी अपने जहाँ पे वो लोग रहते हैं, काम करते हैं, वहाँ से वो वोटिंग कर सकते हैं आरवीएम के द्वारा, है ना, रिमोट ईवीएम मशीन। तो कल हम लोगों ने बताया था आपको कि भाई, पॉलिटिकल पार्टीज़ को इनवाइट किया गया है उनके ओपिनियन जानने के लिए। तो कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं यहाँ पे इसका सपोर्ट कर रही हैं, जैसे जनता दल यूनाइटेड, तेलुगु देशम पार्टीज़ वगैरह, ये इसका वेलकम कर रही हैं। लेकिन कुछ दूसरी पार्टी है जैसे डीएमके है, कांग्रेस है, समाजवादी पार्टी है, वो इसको वेलकम नहीं कर रही हैं। आगे क्या होगा वो थोड़ा देखने वाला सिस्टम यहाँ पे रहने वाला है। तो जो पार्टीज़ इसको सपोर्ट नहीं कर रही हैं, उनका ये कहना है कि भैया ईवीएम मशीनों को लेके ऑलरेडी हमारे मन में डाउट है, ठीक है। ईवीएम मशीनों के ऊपर क्वेश्चंस भी खड़े होते हैं बहुत बार, पॉलिटिकल पार्टीज़ करती हैं। तो उनका ये कहना है कि जब ईवीएम मशीनों के ऊपर खुद हमें डाउट है तो आप नया मशीन इंट्रोड्यूस करके कैसे आ, कह सकते हो कि इससे जो हमारा इलेक्शन प्रोसीजर है वो पूरा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अरे भैया पहले जो चीज़ एग्जिस्ट कर रही है उसको तो ठीक करो, नई चीज़ इंट्रोड्यूस करने से पहले, राइट। और राज्यसभा मेंबर है डीएमके के पी विल्सन, इनका कहना है कि इस तरह का प्रपोजल लाने से पहले पहले कानून के अंदर चेंज होना चाहिए, ठीक है। इलेक्शन कमीशन अपनी मर्जी से ये सब नहीं कर सकती है। बाकी वीवीपैट जो होता है, वीवीपैट आपको समझ, अगर आपने वोटिंग कभी किया होगा तो आपको पता चल गया होगा कि जब वहाँ पे बटन दबाते हो तो एक पर्ची आती है, स्लिप आती है, जिसके ऊपर ये लिख, मतलब पता चल जाता है आपको कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को आपने वोट किया है, कंफर्मेशन हो जाती है बेसिकली। उसे वीवीपैट कहते हैं, वोटर वेरीफी वेरी वेरीफिके क्या है ये, वेरीफिएबल पेपर ऑडिट ट्रेल, है ना। तो इनका यह कहना है कि वीवीपैट को लेके भी बहुत सारे डाउट्स रहे हैं पास्ट में, तो ये नई जो मशीनें होंगी जो रिमोट काम करेंगी वहाँ पे ये कैसे काम करेगा, इसको लेके भी बहुत सारे डाउट हैं, राइट। तो पॉलिटिकल पार्टी ने अपना अपना कंसर्न बताया है। लेट्स सी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कैसे उनके कंसर्न्स को दूर करती है। Putin Xi hail best in history ties vote to deepen. तो ये ऐसा होता है भैया, हर साल आ, साल के एंड में पॉलिटिकल लीडर्स आपस में बात करते हैं। तो मिस्टर पुतिन और ये मिस्टर जी है ना, दोनों ने एक ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस किया और अपने अपने कंसर्न बताए और अपने जो रिलेशन है उसको और मजबूत करने के लिए कुछ ना कुछ बातचीत किया। तो रशिया यूक्रेन तो ऑफकोर्स सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ पे होने वाला ही है। उसके अलावा जो ट्रेड वॉर चल रहा है अमेरिका के बीच में और चाइना के बीच में, उसके बारे में बात हुआ। उसके अलावा जो कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ जो जिन्हें चाइना के ऊपर बैन वगैरह लगा दिया है, उसके ऊपर इन्होंने बातचीत किया। तो दोनों लीडर्स का ये कहना है बेसिकली कि भाई अभी हमारे रिलेशनशिप हिस्ट्री में सबसे बेस्ट मोड पर हैं। हालांकि अगर आप हिस्टोरिकली देखो, चाइना और रशिया के रिलेशन बहुत अच्छे नहीं रहे हैं, है ना। बट बात वही है भाई, दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो अपने डिफरेंसेस को भुला के ये लोग अभी रिलेशन बढ़िया करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। इवन रशिया जो है चाइना का सबसे बड़ा ऑयल ट्रेडिंग पार्टनर भी बन गया है और 200 बिलियन के डॉलर का लगभग ट्रेड का टारगेट है इनका 2024 तक। अ, यहाँ पे इंडिया का क्या हो सकता है, क्योंकि इंडिया तो रशिया के काफ़ी क्लोज रहा है हिस्टोरिकली, चाइना हमारा मतलब दुश्मन ही समझिए एक तरह से। तो चाइना के साथ रिलेशन जो रशिया का है वो इंडिया वहाँ पे कहाँ फिट बैठता है ना, वो एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग यहाँ पे एंगल है। क्योंकि अगर आप देखें 1971 के वॉर में देखें, 65 के वॉर में देखें, 1999 के वॉर में देखें, कारगिल वाले में रशिया ने हमेशा ही इंडिया को सपोर्ट किया है। तो क्या चाइना के साथ जो कंसर्न अगर फ्यूचर में होते हैं इंडिया के, कुछ वॉर होता है, कुछ भी होता है, तो क्या रशिया हमारी सपोर्ट करेगा या चाइना की सपोर्ट करेगा? ये बड़ा इंटरेस्टिंग है देखना। हालांकि मोस्टली एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि अभी इंडिया एक्सपेक्ट नहीं कर सकता रशिया से कि उसकी हेल्प करेगा, क्योंकि वो ज़माना बदल गया है, रियलिटी बदल गई है। वो ज़माना हुआ करता था भैया जब इंडिया और अमेरिका के अमेरिका के आपस में पटती नहीं थी। आजकल तो हम लोग खास दोस्त हैं, है ना, तब रशिया हमारा खास दोस्त हुआ करता था। तो चीज़ें बदल गई हैं, नए सिनेरियो आ गए हैं जियोपॉलिटिक्स में। लेट्स सी फ्यूचर में क्या होता है। <coughs> Sorry, fiscal deficit touched 59% of the full year target in November. ये Fiscal deficit क्या होता है, क्या ये पूरी बात कर रहा है। देखिए, हमारा जो टोटल बजट है उस बजट का 59% हमारा Fiscal deficit है। फिस्कल का मतलब होता है भाई किसी भी देश की फिस्कल पॉलिसी का मतलब होता है ऐसी पॉलिसी जो गवर्नमेंट की इनकम और जो गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर की बात करता है। देखिए, गवर्नमेंट की इनकम बहुत सारे तरीके से होती है, ऐसे गवर्नमेंट को खर्चे के लिए भी पैसा चाहिए होता है। तो गवर्नमेंट की इनकम और गवर्नमेंट के खर्चे मतलब रिवेन्यू और एक्सपेंडिचर दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है उसे Fiscal deficit कहते हैं। और ये जो इनकम होती है गवर्नमेंट की वो दो तरीके से हो सकती है, या तो वो टैक्स के थ्रू हो सकती है या फिर वो नॉन टैक्स के थ्रू हो सकती है। अब सारी इनकम सरकार के टैक्स के थ्रू तो नहीं होती, बहुत सारी नॉन टैक्स के थ्रू भी होती है। जैसे मान लो इंडिया की गवर्नमेंट ने बांग्लादेश को 10 करोड़ रुपए लोन दिया है, तो उस पर जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा वो तो इनकम ही हुई ना हमारी, तो वो तो टैक्स के थ्रू नहीं होती है। जैसे हमारा रेलवे होता है, रेलवे की भी इनकम होती है, हमारी जो पी एस यूज़ होती हैं इनकी भी इनकम होती है, तो ये नॉन टैक्स इनकम में आती है, ठीक है। जैसे interest receipt, grant in aids, dividends, वो सब नॉन टैक्स इनकम होती है गवर्नमेंट की। उसके अलावा corporate tax, custom duties, excise duty, GST वगैरह, वो सब टैक्सेबल इनकम होती है। तो एक बार इनकम कलेक्ट करने के बाद फिर खर्चा देखा जाता है। खर्चा भी बहुत तरीके से होता है भाई, <coughs> लोगों को पेंशन भी देनी रहती है।
सैलरी देनी रहती है, इतने सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होते हैं, है ना, आ, आपको एसेट भी जनरेट करने होते हैं, आपको स्कूल बनाना है, रोड बनाना है, पोर्ट्स बनानी है, है ना, हेल्थ के ऊपर खर्चा होता है, एजुकेशन के ऊपर खर्चा होता है। तो गवर्नमेंट का बहुत तरीके से खर्चा भी होता है और बहुत सारे इनकम का जुगाड़ भी होता है। तो दोनों के बीच में मतलब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर दोनों को जोड़ दोगे तो ये टोटल इनकम हो जाती है, रेवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट, ठीक है। तो बेसिकली एक्सपेंडिचर है, ये पहले वाला एक्सपेंडिचर है, दूसरे वाला इनकम है, तो दोनों को माइनस कर देते हैं तो अपने पास Fiscal deficit आ जाता है, ठीक है। और इंडिया में ऑफ कोर्स सरकार का खर्चा ज़्यादा होता है, इनकम कम होती है, तो इंडिया का जो फिस्कल है वो हमेशा से डेफिसिट ही रहता है, सरप्लस नहीं जाता अनफॉर्चुनेटली, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। आ, ये छोटी छोटी इकोनॉमी की टर्म होती हैं जो न्यूज़पेपर में आपको फ्रिक्वेंटली देखने को मिलती हैं, ठीक है, तो आप इसको थोड़ा सा देख सकते हो। चलिए, Forex reserves dip for the second straight week. तो इंडिया का Forex रिजर्व भैया वो आ, कम हो गया है, ठीक है, वो इस समय 562.808 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है, जबकि एक ज़माना ऐसा था इंडिया में 691, आ, मतलब 672 बिलियन तक पहुंच गया था। अभी तो काफ़ी कम हो गया है, 100 बिलियन के आसपास कम हो गया है। बट ये डेटा आपको ज़्यादा जानने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, बस आपको ये पता होना चाहिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से <coughs> सॉरी कि भैया Forex रिजर्व होता क्या है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, ठीक है, देखिए मतलब कैश की फॉर्म में, बैंक डिपॉजिट की फॉर्म में, बॉन्ड्स की फॉर्म में हमारा जो आरबीआई होता है वो बहुत सारे एसेट्स को अपने पास रखता है, लेकिन वो इंडियन रूपी में नहीं रखता, फॉरेन करेंसी में रखता है। तो जो कैश मतलब जैसे डॉलर हुआ, पाउंड हुआ, बैंक डिपॉजिट्स, ठीक है, बॉन्ड्स इंडियन करेंसी के अलावा दूसरी करेंसी में होते हैं, उसे हम लोग Forex रिजर्व कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लो भाई अमेरिका जो है कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू करती है ना, बॉन्ड इशू करती है, तो इंडिया की गवर्नमेंट उस बॉन्ड को खरीद सकती है, तो वो भी हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का पार्ट होगा। जो गोल्ड होता है वो भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का पार्ट होगा, ठीक है। तो आरबीआई जो है इसको पूरा मैनेज करती है। और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमें क्यों चाहिए, ये तो बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। और जो भी चीज़ें हम लोग इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, तो इंपोर्ट के लिए हमें तो पैसा तो देना पड़ता है। अब आप रुपया तो दोगे नहीं। अब मान लो आपने इराक से तेल खरीदा, अब इराक को हम लोग रुपया थोड़ी ना देंगे, उसको तो डॉलर ही देना पड़ेगा। तो जब आपके पास डॉलर होगा तभी तो पे कर पाओगे। इसीलिए फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की रिक्वायरमेंट होती है, ताकि इंपोर्ट का जो पैसा होता है वो आप जो चुका सकते हो, ठीक है। 1991 के अंदर दिक्कत इंडिया में यही हो गई थी, इंडिया के पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बचा ही नहीं था। तो अगर आप भैया सोच के देखिए, आपके मान लो चाइना के साथ युद्ध हो रहा है और आपके पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ही नहीं है, तो आप तेल कैसे खरीदोगे? आपके तो टैंक खड़े खड़े रह जाएंगे, क्योंकि बिना पैसे के तो आपको तेल मिलेगा नहीं। तो इसीलिए फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारा defence, first line of defence होता है जब भी इकोनॉमिक स्लो डाउन होता है, ठीक है।
ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। और जब रुपी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करने लगता है उस समय भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का यूज़ किया जाता है आरबीआई के द्वारा रुपी की वैल्यू को स्टेबल करने के लिए, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें होती हैं। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो चार चीज़ों से मिलकर बनता है, फॉरेन करेंसी एसेट्स, ठीक है, गोल्ड, स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स और रिजर्व ट्रांच पोजीशन, ठीक है, चार चीज़ों से मिलकर बना है। फॉरेन करेंसी एसेट्स तो आप समझ ही गए होंगे, जो बॉन्ड वगैरह होते हैं, कैश वगैरह होता है, डॉलर वगैरह में, दूसरी करेंसीज में, गोल्ड भी आपको पता ही है। एसडीआर क्या होता है बेसिकली, हम हर मोस्टली कंट्री जो है आईएमएफ का पार्ट होती हैं, ठीक है, और लेकिन हर कोई कंट्री आईएमएफ का पार्ट नहीं बन सकता। जैसे आप ये समझ लीजिए नेटफ्लिक्स है, ठीक है, आपको नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है उसके कंटेंट को एक्सेस करने के लिए। वैसे ही आईएमएफ का मेंबर बनने के लिए आपको एक सब्सक्रिप्शन फीस देते हो, ठीक है, सब्सक्रिप्शन फीस देते हो। तो जो हर कंट्री का कोटा होता है वो आईएमएफ में जमा किया जाता है। उस कंट्री को जब पैसे की रिक्वायरमेंट होती है तो ठीक है, उसे हम लोग रिजर्व ट्रांच कहते हैं। मतलब हर कंट्री अपने कोटे के हिसाब से आईएमएफ में जो कंट्रीब्यूट करती है that is reserve tranche position. तो कभी जब बहुत इमरजेंसी हो जाती है तो हम लोग आईएमएफ से पैसा ले सकते हैं इन टर्म्स ऑफ हेल्प। और स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स भी बेसिकली कई सारी करेंसीज के एवरेज होता है। तो आईएमएफ जब किसी कंट्री को पैसा देता है तो वो एसडीआर की फॉर्म में देता है। ये एक अलग तरह की करेंसीज की एवरेज होती है, चार पांच करेंसी की एवरेज होती है जो आईएमएफ किसी को लोन देता है। इकोनॉमी का ये मेजर टॉपिक है तो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको शायद इसके बारे में पहले पता होगा, नहीं पता है तो प्लीज़ आप थोड़ा इसके बारे में जाकर डिटेल में पढ़ें, क्योंकि न्यूज़पेपर के एनालिसिस में बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बता सकता मैं, क्योंकि अल्टीमेटली एक डेढ़ घंटे का टॉपिक होता है ये पूरा आईएमएफ वाला और फॉरेक्स रिजर्व वाला। पर थोड़ा सा इसको समझ सकते हैं हम लोग कि आईएमएफ जैसी जब किसी कंट्री को पैसा देता है, हेल्प देता है, जैसे श्रीलंका को, पाकिस्तान को, तो एसडीआर के फॉर्म में दिया जाता है। और एसडीआर जो है कई सारी करेंसीज की एवरेज होती है। और कोई कंट्री जब आईएमएफ में कंट्रीब्यूट करती है अपने कोटा के हिसाब से, उसे रिजर्व ट्रांच पोजीशन कहा जाता है, ठीक है, ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। चलिए, तो <coughs> आज का जो आर्टिकल है वो शशि थरूर जी ने लिखा है और प्रवीण चक्रवर्ती जी ने लिखा है। <coughs> तो हालांकि दोनों कांग्रेस पार्टी के ही मेंबर हैं, तो डेफिनेटली आर्टिकल थोड़ा सा पॉलिटिकल ज़रूर होगा, बट मैंने कोशिश की है इसके जो अंदर पॉलिटिकल एंगल है उसको रिमूव कर दिया जाए और जो मोटी मोटी सी बातें हैं वो आपके सामने लेके आया जाए। तो आर्टिकल की शुरुआत होती है एक बहुत ही ज़बरदस्त कोट के साथ, ठीक है, और ये कोट जो है वो लेनिन ने दिया था। Was a Russian leader initially after nineteen fifties, sorry during first world war. तो लेनिन ने ये कहा था, there are decades when nothing happens and there are weeks when decades happen. मतलब कुछ डेकेड्स ऐसे होते हैं जो बहुत ही सुस्त होते हैं, लेजी होते हैं, जिनके अंदर कुछ भी डेवलपमेंट नहीं होती, लेकिन कुछ हफ्ते ऐसे होते हैं उसके अंदर इतनी डेवलपमेंट हो जाती है जो कि कई सालों तक नहीं होती है। ऐसा होता है ना, ज़िंदगी में अचानक से मोड़ आ जाता है, अचानक से ज़िंदगी चेंज हो जाती है और कई बार ज़िंदगी ऐसे ही चल रही होती है, सेम सेम चल रही होती है। तो ये उन्होंने ये कहा है। तो बेसिकली ये कहना इनका ये है कि 2022 का जो साल है, 2021 और 22 का साल है, खासकर 22 की बात कर रहे हैं, तो इसके अंदर काफ़ी सारी डेवलपमेंट हुई है। ठीक है, जैसे धीरे धीरे हम लोगों ने कोविड से रिकवर करना शुरू किया, ये भी डेवलपमेंट 2022 में ही हुआ है। रशिया यूक्रेन वॉर हुआ, ये भी बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। या दुनिया भर में इन्फ्लेशन फैल गया, यूरोप के अंदर गैस की शॉर्टेज हो गई, ये सारी चीज़ें 2022 में हुई है, है ना। तो देर आर सम ईयर्स जहाँ पे बहुत सारे जो है डेवलपमेंट हो जाती है। तो दुनिया की सच्चाई बदल रही है। जो दुनिया 2020-22 से पहले थी वो अलग दुनिया थी, जो आज है वो दुनिया बिल्कुल अलग हो चुकी है। <coughs> इनका ये कहना है कि भैया पहले अमेरिका और यूरोप इनोवेशन के लिए जाने जाते थे, लेकिन अब वहाँ पे इनोवेशन नहीं हो रहा है। आजकल इनोवेशन कहाँ हो रहा है? चाइना में हो रहा है। इनोवेशन कहाँ पे हो रहा है? आजकल साउथ कोरिया में हो रहा है। इनोवेशन कहाँ हो रहा है? इंडिया में हो रही है। तो ट्रेडिशनली जिन कंट्रीज़ के अंदर इनोवेशन होता था वो कम हो गया है, दूसरी कंट्री में शिफ्ट हो गया है, राइट। एक तो ये नया सच्चाई है पूरी दुनिया की। ट्रेड वॉर है ना, आप यहाँ पे देख सकते हो अमेरिका चाइना के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है, इंडिया चाइना के बीच में चल रहा है, यूरोप रशिया के बीच में चल रहा है। ये भी नई सच्चाई है पूरी दुनिया की। उसके अलावा फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स को जो है ख़त्म किया जा रहा है। ग्लोबलाइजेशन की हम लोग बात करते हैं तो अमेरिका भी आजकल जो है प्रोटेक्शनिज्म की बात करता है, यूरोप भी प्रोटेक्शनिज्म की बात करता है, इंडिया भी करता है, चाइना भी करता है। जबकि कुछ साल पहले तक हर कंट्री ग्लोबलाइजेशन की बात करती थी, ओपन ट्रेड की बात करती थी, है ना। तो रियलिटी चेंज हो रही है। उसके अलावा ये कंट्री रीजनल ब्लॉक्स बना रही हैं, ठीक है, जैसे इंडिया एशियन हो गया, अमेरिका का ग्रुप हो गया जापान के साथ हो गया, अमेरिका ग्रुप कनाडा के साथ हो गया, चाइना का ग्रुप रशिया के साथ हो गया। तो आजकल ना ऐसे ग्रुप बन रहे हैं, रीजनल ग्रुप्स बन रहे हैं रादर देन <coughs> ग्लोबल ग्रुप्स बन रहे हैं, ठीक है। तो ये भी नई सच्चाई है भाई। और पिछले कुछ सालों में चाइना का जो अग्रेशन बढ़ा है, ठीक है, ये भी दुनिया की नई सच्चाई है। चाइना का नया रूप देखने को मिला है पूरी दुनिया को, सिर्फ इंडिया को ही नहीं, इंडिया तो पहले ही देखता ही रहा है, पूरी दुनिया को, अमेरिका को भी चाइना की नई नया रूप देखने को मिला है। और ये सिचुएशन फ्यूचर में चेंज होने वाली नहीं है। China is going to be more aggressive in future definitely, because जैसे जैसे चाइना इकोनॉमिकली ग्रो कर रहा है, सुपर पावर बन रहा है, तो हर फील्ड में चाइना अपना हाथ पैर मारने की कोशिश कर रहा है। तो उस केस में क्या हो रहा है, जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड ऑर्डर था, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर से चला आ रहा था, वो बेसिकली यहाँ पे चेंज हो रहा है और इसकी उम्मीद किसी को नहीं थी। तो यूरोप और अमेरिका, अमेरिका चाइना की ये सुपर पावर एक्चुअली एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने कभी सोचा ही नहीं था कि भैया कोई एशियन कंट्री, देखिए जापान तो उनका अलाई है, कोई जापान के अलावा कोई और एशियन कंट्री जो है इतना बड़ा कारनामा कर देगी और उसको चैलेंज करेगी। अब वो चैलेंज हो रहे हैं तो भाई सारा ग्लोबल ऑर्डर है वो डिस्टर्ब होता जा रहा है, ठीक है। Something for good, something for bad also, है ना। तो चाइना को काउंटर करने का आज के समय में सिर्फ एकमात्र तरीका है कि इंडिया पावरफुल बने इकोनॉमिकली खासकर। तो इसीलिए इंडिया को भी इस सेक्टर में काम करना चाहिए और यूरोपियन कंट्री यहाँ अमेरिका है, उनको भी समझना चाहिए कि चाइना को <coughs> सॉरी कि चाइना को काउंटर करने के लिए इंडिया का ग्रोथ करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हमें क्या चाहिए? हमें टेक्नोलॉजी चाहिए, है ना। चलिए, तो इंडिया का यहाँ पे क्या रोल है, न्यू रियलिटी एंड इंडिया। देखिए सीधी सी बात है भैया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को ग्रोथ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। बट ये तो ठीक है, इकोनॉमिकली तो आप ठीक ठाक कर लोगे, बट सोशल हार्मनी भी बहुत ज़रूरी है समाज में। समाज में अगर भाईचारा नहीं रहेगा, ब्रदरहुड नहीं रहेगा, सोशल हार्मनी नहीं रहेगा, तो इट डजेंट मैटर कि आप कितना पैसा आपके पास है, अल्टीमेटली आपकी सोसाइटी डिस्टेबलाइज हो सकती है अगर सोशल हार्मनी नहीं है। कम्युनल इंसिडेंट्स इंडिया में बहुत आम सी बात हो गई है, है ना, कभी छोटे होते हैं कहीं बड़े होते हैं। और उसके अलावा क्योंकि चाइना बहुत अग्रेसिव हो रहा है तो हमारे डिफेंस सेक्टर को भी मॉडर्नाइज करने की रिक्वायरमेंट है according to this editorial. India के जो नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी थी भैया, उसके अंदर भी उसको भी रिव्यू करने की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि जिस तरह से दुनिया की सच्चाई चेंज हो रही है तो आप न्यूट्रल नहीं रह सकते, आप नॉन अलाइंड नहीं रह सकते, तो किसी ना किसी ग्रुप के साथ तो आपको जाना ही पड़ेगा। तो ये इंडिया को सोचना चाहिए कम से कम यहाँ पे भी, क्योंकि आप अमेरिका को दोस्त बनाओगे, यूरोप को दोस्त बनाओगे, आपको बनाना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको टेक्नोलॉजी चाहिए, आपको कैपिटल चाहिए। और चाइना से तो टेक्नोलॉजी मिलने से रही, रशिया से तो मिल नहीं रही है, और डिफेंस में कुछ ना कुछ मिल रही है, बट रशिया खुद बेचारा आजकल इतने समय से इन्फ्लेशन का शिकार हुआ पड़ा है। तो Russia is not a global power now, खासकर इकोनॉमिकली, है ना। तो अगर हमें टेक्नोलॉजी चाहिए, कैपिटल चाहिए, तो हमें नए दोस्त ढूंढने की रिक्वायरमेंट है, और नए दोस्त हमारे यूरोप की तरफ हैं, अमेरिका की तरफ हैं, क्योंकि हम भी डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, वो भी डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, ठीक है। तो एक कॉमन चीज़ हमारे बीच में ये हो गया। उसके अलावा इंडिया में ठीक है इकोनॉमिक ग्रोथ आप कर रहे हो, लेकिन उसके साथ साथ इकोनॉमिक जो इनइक्वालिटी है, जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है, उसको भी एड्रेस करने की रिक्वायरमेंट है। मोनोपोली को एड्रेस करने की रिक्वायरमेंट है। कुछ लोगों के पास निहायत ही पैसा है, वो हर रिसोर्स के को कंट्रोल करते हैं, तो वो इंडिया को देखना चाहिए। क्योंकि अगर हम लोग आ, <coughs> अगर हम लोग प्रियम्बल की भी बात करें तो हमारा कंट्री एक सोशलिस्ट कंट्री है, हम हम लोग एक कैपिटलिस्ट कंट्री नहीं है, है ना। तो मोनोपोली, सोशल इनइक्वालिटी को दूर करना चाहिए सरकार को जल्दी से जल्दी। इंक्लूसिव ग्रोथ होना चाहिए भाई, समाज का हर तबका, छोटा बड़ा, को इकोनॉमिक प्रोग्रेस के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहिए। एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन करना भी बहुत ज़रूरी है, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें। और डिसेंट्रलाइजेशन इज़ द की. मतलब देखिए, जब देश आज़ाद हुआ था 47 में, तो उस समय काफ़ी लॉजिकल था कि सेंटर कंट्रोल करे सब कुछ, है ना, क्योंकि इंडिया में उतना यूनिटी नहीं था, नेशनहुड की फीलिंग नहीं थी, अभी अभी हम लोग आज़ाद हुए थे, डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। उस समय लॉजिकल था सेंटर कंट्रोल करे, लेकिन अब तो इतने साल हो गए हमारे देश को आज़ाद हुए, है ना, हर कोई अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता है। तो अभी सेंटर से पावर जो है वो स्टेट्स की तरफ शिफ्ट होनी चाहिए। तो डिसेंट्रलाइजेशन जो है यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। स्टेट्स को आप उनका स्पेस दीजिए, है ना, वो अपनी पॉलिसीज खुद बनाएं, अपने रेवेन्यू खुद जनरेट करें, वो सब यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। <coughs> तो ये कुछ कुछ बातें जो है इन्होंने यहाँ पे कही है इस editorial के अंदर में। आई होप आपका editorial अच्छा लगा होगा। हालांकि बातें इसमें मोटी मोटी सी लिखी गई हैं, कोई बहुत स्पेसिफिक बात नहीं लिखी गई है, बट ओवरऑल जो है it's a decent article, decent editorial also, ठीक है। तो यहाँ से आप क्वेश्चन बना सकते हो, like in the changing in the changing reality in the changing reality of the world, discuss how India can adopt new approach to stay relevant, to stay relevant and force of peace. ठीक है। <coughs> डिस्कस डिस्कस 150 वर्ड में आप लिख सकते हो। In the changing reality of the world, discuss how India can adopt new approach, new approach to stay relevant and the force of peace. ये डिस्कस तुम ऊपर लिख ही दिया तो इसको तो आप यहाँ से काट सकते हो, ठीक है। तो ये है आज uh, का पूरा editorial का क्वेश्चन, और लेट्स होप आपको अच्छा लगा होगा। तो आज यहीं भी एंड करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।